नागपुरी में काल कैठो होएला? तो ये देखिए, काल जो होता है तीन काल होता है, है ना, वर्तमान, भूत और भविष्य काल, जो हम लोग हिंदी में पढ़े हुए हैं, यानी कि हिंदी और नागपुरी सेम है। लेकिन नागपुरी में एक आपको ट्रिक बताते हैं जो कभी गलत नहीं होगा, हमेशा प्रश्न पूछता है। बस आपको 365 याद रखना है, 362, कितना? 362 याद रखना है। बस नागपुरी में आपको याद करने के लिए काल 362 याद रखिए। कहने का मतलब कि वर्तमान काल नागपुरी में 3 प्रकार का होता है, भूतकाल 6 प्रकार के होते हैं, है ना, और भविष्य काल 2 प्रकार का होता है। तो इसी प्रकार से वीडियो देखने के लिए पूरा वीडियो देखें। जब तक मन में ना ठानो तब तक सपने अधूरे मानो, जब तक मन में ना ठानो तब तक सपने अधूरे मानो। तो दोस्तों आपका स्वागत है ad Jharkhand classes में। और यह जो सेट है नागपुरी सेट 7 बुक से है। और अभी तक आप लोगों ने नागपुरी लोक साहित्य, नागपुरी लोक संगीत, आंगना MCQ जो है one linner और MCQ और हो गया बन केवरा भाग 1, नागपुरी कवियों का महामैराथन क्लास और बहुत सारे सेट है महामैराथन। अगर आप लोगों ने नागपुरी व्याकरण अभी तक ये सब वीडियो नहीं देखे हैं तो वीडियो अवश्य देख लेंगे प्लेलिस्ट में जाकर। PDF के लिए contact कर सकते हैं 8863884281। चलिए तो क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं बिना समय बर्बाद किए हुए, है ना। चलिए, कौन विद्वान नागपुरी के गीतों की रानी कहा है, है ना? कौन विद्वान नागपुरी को गीतों की रानी कहे हैं? तो कौन है? प्रोफेसर PP Kesari या फिर केसरी कुमार। तो यहाँ देखिए जो है केसरी कुमार यह बोले हैं। नेक्स्ट जो है क्वेश्चंस, नागपुरी समाचार पत्र, है ना, यहाँ पत्र को पत्र लिखा गया है, अब दूसरा कुछ मत पढ़िएगा। छोटा नागपुर एक्सप्रेस कर संपादन है कई, यानी कि संपादक है कई, निम्न में से कौन संपादक है? तो ये जो है डॉक्टर वीरेंद्र कुमार महतो। और इनका जन्म कब हुआ था जल्दी बताएंगे। ये आप सेट 6 नहीं देखे हैं तो वो देख लेंगे, उसमें बता दिया गया है, ठीक है। मामा भेगना कर लेखिका है कई, तो मामा भेगना कर लेखिका जो है कौन है? डॉक्टर शकुंतला मिश्र।
4 नंबर प्रश्न है, राजा कर चुनाव का हके? राजा कर चुनाव यह क्या है? तो यह एक गद्य है। नेक्स्ट, गद्य यानी कि क्या होता है ये भी आपको बता दिया गया है, कहानी होता है। ये आपको एक ट्रिक बताए थे, पद यानी कि पैर, ठीक है, किसका पैर? कविता। कविता नाम की एक लड़की है, उसका पद यानी कि कविता, पद को कविता, गद्य को कहानी कहा जाता है। नेक्स्ट फिफ्थ नंबर प्रश्न है, आंजन गांव कर दक्षिण बटे कौन नदी है? तो खटवा नदी है, या फिर नागफेनी, स्वर्णरेखा, फलिया नदी, खटवा नदी। नेक्स्ट अपरिग्रह, 6 नंबर प्रश्न है, अपरिग्रह का मतलब होवेला का चीज? अपरिग्रह का मतलब होता है क्या? जल्दी बताइए। तो दोस्तों जो अपरिग्रह का मीनिंग होता है कि कोई भी दान दे रहा है तो उसको एक्सेप्ट नहीं करना, यानी कि जो यहाँ हो जाएगा नहीं लेना हो जाएगा, ठीक है। 7 नंबर प्रश्न की ओर चलते हैं हम लोग। 7 नंबर प्रश्न है, भेर कहल जाइला क्या चीज़ को? भेर क्या चीज़ को कहा जाता है? तो भेर जो है एक किस्म कर बाजा है, मदन भेर, है ना। नेक्स्ट 8 नंबर प्रश्न है, उबैक कर अर्थ होवेला? उबैक कर अर्थ का होवेला? तो उबैक मतलब होता है बगरा, यानी कि बहुत अधिक। मेरा एक दोस्त था, है ना, रांची का, हम लोग साथ में पढ़ते थे, तो वो नागपुरी बोलता था हमेशा। उस टाइम हम लोग फिजिक्स ऑनर्स कर रहे थे साथ में, जब आते थे जाते थे, तो उस टाइम एक बोला कि आनंद सो ऐसा बात है कि मुझे ना अमरूद बगरा अच्छा लगेला, मतलब कि बगरा। तो हम उस टाइम पूछे थे, I think पूछे थे कि बगरा का मतलब क्या होता है, तो वो बोला था कि बहुत ज़्यादा होता है, ऐसे ही बताया था। तो यहाँ देखिए जो बगरा का जो मतलब होता है बहुत अधिक होता है, ज़्यादा होता है, ठीक है। मनुहार 9 नंबर प्रश्न है, ये जो सारे वर्ड जो है ना VVI word होते हैं, आपको खुद नहीं समझ में आएगा एग्जाम में, आपका तो ऐसे ही माइंड नर्वस रहेगा, 20 को चेकिंग हो जाएगा, आपका माइंड शॉर्ट हो जाएगा, है ना। अरे आप थोड़े सेटिंग थोड़ी करने गए हैं एग्जाम में, आप टेस्ट थोड़े देने गए हैं, आप अपना लाइफ का एग्जाम देने गए हैं जिससे आपका लाइफ चेंज हो सकता है, ठीक ना। तो वहाँ हड़बड़ हड़बड़ माइंड ऑटोमेटिकली रहता है। तो ये सब जो वर्ड है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, महत्वपूर्ण है, तो वीडियो को स्किप कभी ना कीजिएगा। चलिए 9 नंबर प्रश्न है, मनुहार कर अर्थ होवेला। मनुहार कर अर्थ होता है मनुवायक, यानी कि मनवायक, है ना, या किसी को मनाना क्या कहलाता है? मनुहार, कि वह बहुत ही मनुहार है, मतलब कि मनायक ना, मनाने वाला। चलिए नेक्स्ट 10 नंबर प्रश्न है, आसमान कर अर्थ होवेला क्या चीज? आसमान मतलब आकाश होता है, आकाश यानी आसमान, स्काई। पताल, पताल तो पतास है यहाँ, ये सब कुछ नहीं है, धरती का धरती। नेक्स्ट प्रश्न चलते हैं 11 नंबर प्रश्न की ओर। तो नो कर लेखक, जब आपको नागपुरी लोक साहित्य साहित्यकार पढ़ा रहे थे, ये रिवीजन है प्लस कुछ। तो नो कर लेखक है कई कर्मदयाल। कौन है? कर्मदयाल। 12 नंबर प्रश्न है, 12 नंबर प्रश्न क्या है? गतर कहल जाइला।
कहल जाइला के के? तो देखिए पीठ को क्या कहा जाता है? गतर। अब गतर शब्द आया है, आप मिस टांडेवाल को तो जानते हैं जो बनकेवरा भाग 1 के कहानी के एक पात्र हैं, तो इसमें इस कहानी में गतर का यूज हुआ है, गतर शब्द का यूज हुआ है, ठीक है। 13 नंबर प्रश्न है, ततः नमः का अर्थ होवेला क्या चीज? तो तोके नमन, ततः नमः कर तोके नमन। 14 नंबर प्रश्न है, रामरेखा धाम सिमडेगा जिला से कौन दिशा में पड़ेला? रामरेखा धाम सिमडेगा जिला से कौन दिशा में पड़ेला? तो पश्चिम दिशा में, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है। बैगा कहल जाइला, 15 नंबर प्रश्न है, बैगा कहल जाइला के के? तो पुजारी को कहा जाता है। नेक्स्ट 16 नंबर प्रश्न है, जूली दीदी के लिखा है, जूली दीदी को कौन लिखे हैं? तो डॉक्टर शकुंतला मिश्र लिखे हैं, because Shakuntala मिश्र भी क्या है एक। चलिए नेक्स्ट 17 नंबर प्रश्न है, सपूत नाटक कर लेखक कौन है कही? सपूत नाटक कर लेखक कौन है कही? तो दुर्गानाथ राय हैं। 18 नंबर प्रश्न है, बंधुआ मजदूर का हके? तो बंधुआ मजदूर क्या है? नाटक है। क्या है? नाटक है। 19 नंबर प्रश्न है, आँख कर लकड़ी मतलब होवेला, आँख कर लकड़ी कर मतलब का होवेला? यानी कि जानी दुश्मन, मेरा वो आँख का लकड़ी है, यानी कि मेरा वो बहुत ही ज़्यादा दुश्मन है, बहुत ही खतरनाक दुश्मन है, ठीक है। 20 नंबर प्रश्न है, दखल दहानी कर उपन्यासकार है कई, यानी कि दखल दहानी कौन लिखे हैं निम्न में से? तो ये पंचम साहू लिखे हैं। नेक्स्ट प्रश्न 21 नंबर है प्रश्न, चक्री उपन्यास कर उपन्यासकार किए है गए? तो जो है बाल मुकुंद बड़ाइक है। ऑप्शन नंबर बी कौन है? बाल मुकुंद बड़ाइक। नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है 22 नंबर प्रश्न, नागपुरी राज परिवार कर अंतिम युवराज रहे। नागपुरी नागवंशी, देखिए नागवंशी राज परिवार कर अंतिम युवराज कौन थे? तो यह जो थे गोपाल शरण ना, नाथ लाल शाहदेव, ठीक है, गोपाल शरण नाथ शाहदेव। तो ये कौन थे? यह अंतिम नागवंशी राजा थे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट 23 नंबर प्रश्न है, अखरा में का होइला? तो अखरा में जो होता है रीझ रंग उत्सव मनाया जाता है, बहुत सारे ऐसे चीज होते हैं, ठीक है। छगरी छुआ के का कहल जाला? छगरी छुआ, छगरी कर मतलब का होएला? सबसे पहले छगरी मतलब होता है बकरी, यानी कि बकरी के बच्चा को का कहा जाता है? <coughs> सॉरी, तो बकरी के बच्चा को क्या कहते हैं? पठरू कहते हैं। क्या कहते हैं? पठरू। नेक्स्ट, बैल के नागपुरी में का कहल जाइला? तो गरु कहल जाइला, है ना। एक गरु होता है, एक गुरु होता है, हाँ, अब एक गुरुआ होता है, तो तीनों का है ना अलग अलग है। गुरुआ मतलब होता है मीठा, गुरु मतलब होता है हम लोग के गुरु, और एक गरु मतलब होता है बैल, ठीक है। मिर्चा ले नागपुरी में शब्द प्रयोग होला तो ये मिर्चाई प्रयोग होता है, है ना, यानी कि कौन सा होता है?
ये तीनों होता है। ये मरचाई, मिर्चाई, मिर्चा, यानी कि तीनों में होता है मिर्चाई, मिर्चाई शब्द का प्रयोग। नागपुरी में नमक के का कहल जाइला, ये सब बहुत ही ज़्यादा स्टार ये सब को दीजिए, ठीक है ना। शब्द आप याद कर लीजिएगा, शब्द से दो क्वेश्चंस आएंगे ही आएंगे, है ना। तो नोन होता है, क्या होता है नागपुरी में नमक को नोन कहा जाता है। नेक्स्ट 28 नंबर प्रश्न है, नागपुरी में मछली के कहीं ना, मछली के का कहीं ना, तो मछली, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट 29 नंबर प्रश्न है, नरम कर पर्यायवाची होएला। तो पर्यायवाची कर मतलब होखेला कि वह समानार्थी शब्द है ना, उसी के जैसा, उसी के नाम से और क्या नाम से पुकारते हैं, उसको पर्यायवाची कहल जाएला। तो नरम कर क्या होता है, लिबिर लिबिर, है ना। जैसे कि सत्तू, आप कभी लिबड़ी खाए हैं? लिबड़ी गांव देहात में जो भी रहते हैं वो लिबड़ी सत्तू एक खाते हैं, जो पूरा एकदम टोरो रोरो होता है, ठीक है ना। जैसे छिलका रोटी पकाते हैं ना, छिलका रोटी मम्मी के हाथ से बहुत टेस्टी लगता है। छिलका रोटी उसी के साथ मतलब कि जो होता है ना, तो वो लिबिर लिबिर उसको जो मुलायम होता है। 30 नंबर प्रश्न है, लकड़ी यानी कि नागपुरी में लकड़ी के का कहल जाला? यहाँ लकड़ी नहीं है, लड़की है, ओके। तो लड़की, लड़की को का कहल जाला? छोड़ी। और लकड़ी को का कहल जाला नागपुरी में, ये आप लोग कमेंट सेक्शन में कीजिए, कमेंट करके जल्दी बताइए, है ना। वीडियो को थोड़ा सा स्टॉप करके कर सकते हैं, नहीं मालूम है तो पूछ सकते हैं, ठीक है ना। चलिए 31 नंबर प्रश्न है, बच्चा ले प्रयोग करल जाएला नागपुरी में, बच्चा को क्या कहा जाता है नागपुरी में? तो देखिए छुआ कहा जाता है। और महिला के 32 नंबर प्रश्न है, महिला के का कहल जाला? देखिए तो जनाना या फिर स्त्री या जनी। तो इसमें जो है ना जनानी, जनी यानी कि क और ग, ये तो क तो ये तो जनाना यानी कि सभी हो जाएगा। नागपुरी में यही दो का जनी या फिर जनाना जो होता है, जनानी, जनाना नहीं होता है, जनानी होता है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा स्त्री और जनी दोनों महिला के कहा जाएगा, ठीक है, ये भी कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट, ये डी नहीं होगा, डी यानी कि अगर सभी हो जाएगा तो सभी हो जाएगा। चलिए जनानी मन, वहाँ मिसप्रिंटिंग हो गया था, जनाना नहीं जनानी होगा। नेक्स्ट 13 नंबर, सब्जी के नागपुरी में का कहल जाएला? तो तियन कहा जाता है, ऑप्शन नंबर बी इसका हो जाएगा तियन। और हम लोग क्या कहते हैं मगही में तरकारी बोलते हैं, है ना, ये भी जान लीजिए। लेकिन यहाँ नागपुरी में पूछा है तो नागपुरी में सिर्फ क्या होता है, तियन ही कहा जाता है सब्जी को। 34 नंबर प्रश्न है, मेघ गीत केकर रचना है के? तो यह शारदा प्रसाद शर्मा कर है, है ना। शारदा प्रसाद शर्मा कर कौन सा है? यह मेघगीत रचना है के। 35 नंबर प्रश्न, मधुकुंज कर रचनाकार के है गए? तो मधुकुंज कर रचनाकार दीर्घपाल राम देवघरिया, है ना। मधुकुंज कर जो है कौन है? दृगपाल राम देवघरिया। मधुकुंज का रचनाकार कौन है? दृगपाल राम देवघरिया। ये मुझे आप बताइए कि दृगपाल राम देवघरिया कर बनकेवरा भाग 1 में कौन रचना हकै? और तो दृगपाल राम देवघरिया कर जन्म कब हुआ था? देख लीजिए, तो जन्म इनका 1884 ईस्वी में हुआ था। कहाँ हुआ था? सहजीना में, है ना, सहजीना में हुआ था। सहजीना ना, ये याद रखिएगा, सहजीना में इनका जन्म हुआ था। और कोराम्बे उपाख्यान जो है इनका बहुत ही, मतलब ये जो बुक का नाम है बहुत बार पूछा जा चुका है, तो इसे आप याद कर लीजिएगा, ठीक ना। चलिए नेक्स्ट प्रश्न, श्रृंगार के रचयिता है कई, श्रृंगार के कौन रचयिता है कई निम्न में से? तो मेघनाथ ओहदार, ठीक है। 37 नंबर प्रश्न है, वनमाला केकर रचनाकार रचना है के, वनमाला जो है केकर रचना है के? तो ऑप्शन नंबर ए है सच्चिदानंद राय, ठीक है। नल दमयंती, 38 नंबर प्रश्न बोल रहा है नल दमयंती चरित्र कर रचनाकार के है कई? तो ये जो है दृगपाल राम देवघरिया है, है ना, दृगपाल राम देवघरिया। और इनका जन्म अभी तुरंत बताए थे 1884 ईस्वी में। कहाँ हुआ था? सहजीना में हुआ था। और कम से कम ये तो सर्च करके बताइए कि जो सहजीना है, है ना, सहीजना है, सहीजना जो है यह कौन से जिला में पड़ता है, ये तो कम से कम कमेंट करके बताइए। चलिए 39 नंबर प्रश्न है, लवकुश चरित्र का रचयिता है कई, लवकुश चरित्र कर रचयिता जो है कौन है? लव, देखिए तो ये बलदेव साहू है, तो इसको याद कैसे करें, एक ट्रिक है। लव और कुश थे ना बहुत ही बलवान थे, क्योंकि वो सारे को हरा दिए, लक्ष्मण जी को, हनुमान जी को, सभी को हरा दिए थे, इसीलिए बलवान से हम लोग याद करेंगे लवकुश चरित्र जो है बलदेव लिखे हैं। 40 नंबर प्रश्न है, नागपुरी भाषा और साहित्यकार कर रचनाकार के है गए? तो ये है doctor BP Kesari, option number B, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। 41 नंबर प्रश्न, नागपुरी भाषा का रचयिता है कई, कौन है रचयिता? तो ये है श्रवण कुमार गोस्वामी। नेक्स्ट 42 नंबर प्रश्न, केकर रचना में रामायण महाभारत कर प्रसंग में गीत भेटाइला? केकर रचयिता में रामायण और महाभारत के प्रसंग में गीत भेटाइला? तो जल्दी बताइए। तो देख लीजिए, ये जो है कंचन में रामायण और महाभारत के प्रसंग का गीत मिलता है, भेटाइला यानी कि मिलता है। 43 नंबर प्रश्न, भगवत गीता कर भावानुवाद कर रहे, तो भावा अनुवाद कौन किए हैं? तो लाल रण विजय नाथ शाहदेव यह किए हैं, ऑप्शन नंबर बी, नाग भागवत गीता। 44 नंबर प्रश्न, आचरा जो कविता संकलन कर संकलन करता है कई? तो मंजू, यानी मंजू एक महिला है, मेरे बुआ जी का नाम मंजू है, ठीक है ना, यही याद रख लीजिए, मेरे बुआ जी का नाम मंजू है। और मंजू यानी आचरा, कोई भी स्त्री लोग अपना जो है साड़ी पहनती है और जो अचरा होता है, तो ये ट्रिक है, याद कर लीजिए। जो अचरा है वो मंजू ज्योत्सना हंस के द्वारा संकलन किया गया है, ठीक है।
45 नंबर प्रश्न है, कविता संकलन बाटेक सुख केकर कृति है के? तो यह काली कुमार सुमन कर है, है ना। चलिए नेक्स्ट 46 नंबर प्रश्न है, 46 शब्द संज्ञा और सर्वनाम कर विशेषता बताएला उके का कहिना? तो उके जो है विशेषण कहिना। वैसा शब्द जो संज्ञा और सर्वनाम कर विशेषता बताता है उसे विशेषण कहा जाता है, और जो विशेषण का विशेषता बताता है उसको क्रिया विशेषण कहा जाता है। नेक्स्ट, या फिर क्रिया का विशेषता बताता हो क्रिया विशेषण। नेक्स्ट 47 नंबर प्रश्न है, नागपुरी में संज्ञा कर कई रूप होवेला? नागपुरी में संज्ञा कर 5 गो रूप होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, नागपुरी में काल कै ठो होवेला? तो 3 प्रकार से होता है, और इसको याद करने के लिए 362 याद कर लीजिएगा हमेशा के लिए, 362। ठीक है, चलिए 49 नंबर प्रश्न है, नागपुरी भाषा में समास कै ठो भेद होवेला? तो पीटर नौरंगी सतरंगी के द्वारा 5 होता है, है ना, पीटर, पीटर 5, पीटर 5, ओके। और योगेंद्र नाथ तिवारी के द्वारा 8 होता है। ये जब समास हम नागपुरी पढ़ाए हैं वीडियो, उसमें आप देख सकते हैं, टोटल मास्टर बन जाइएगा 5 घंटे की क्लास में, है ना। तो ये समास जो है नॉर्मली जो है 5 होता है, लेकिन पीटर नौरंगी सतरंगी के द्वारा 5 होता है, योगेंद्र नाथ तिवारी के द्वारा 8 होता है। नेक्स्ट, पंडित योगेंद्र नाथ तिवारी कर मुताबिक नागपुरी में कै ठो समास होता है? तो अभी तुरंत बताए थे 8। और यह वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और बहुत सारे सेट्स बता दिए गए हैं, बहुत ये सीजन 3 चल रहा है, that's mean ये सेट का जो है ना थर्ड पार्ट चल रहा है। बहुत सारे सेट कराए जा चुके हैं, बहुत सारे क्लास कराए जा चुके हैं। टोटल अगर क्लास अटेंड करते हैं, याद करते हैं, तो आपको सिलेक्शन होने से कोई नहीं रोक सकता है। सिर्फ आप में जज्बा होना चाहिए। बिकॉज अभी फिर से बता रहे, स्टार्टिंग में भी बताए थे, अभी भी बता रहे हैं कि अभी उतना पढ़ाई पर कोई नहीं ध्यान दे रहा है। जो भी ध्यान दे रहे हैं, जो भी स्टूडेंट्स इस वीडियो को देख रहे हैं, वो एकदम दिल खोल के लग जाइए। कोई भी एग्ज़ाम जो है कैंसिल नहीं होने वाला है। आज न तो कल वो वही एग्ज़ाम या तो फिर वो दूसरा आएगा ना, क्या दिक्कत है? अरे तैयारी करके रखिए ना, एकदम तीर पजा के रखिए। लक्ष्य को भेदना है तो, नहीं तो फिर लगे रहिए।